इससे पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको एक hydraulic Disc Break की अनबॉक्सिंग कर कर दिखाई होगी, जो कि वीवो कंपनी की थी। तो उसमें भी मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि वो वाली Disc Break में आप 180 में कन्वर्जन कर सकते हैं। तो उससे पहले एक वाली वीडियो में मैंने आपको फ्रंट वाली 180 mm की Mechanical Disc Break की अनबॉक्सिंग कर कर दिखाई थी। उस वाली वीडियो में भी मैंने आपको कहा था कि कोई भी कंपनी 180 mm की Mechanical Disc Break को मैन्युफैक्चर नहीं करती है। अगर आप बात करें 140 mm की या फिर 160 mm की, तो आपको ईजिली हर जगह अवेलेबल हो जाएगा एक Disc Break की किट जिसमें आपको 160 mm की Disc Break ईजिली मिल जाएगी। लेकिन जब बात आती है जगह आप उसे कन्वर्ट करेंगे 160 को 180 में, तो आपको उसकी कोई भी किट नहीं मिलेगी। आपको अलग-अलग से पार्ट्स को परचेज करना पड़ेगा और खुद की एक किट को बनाना पड़ेगा। तो इस कंडीशन में क्या प्रॉब्लम आती है, आपको 180 mm की जो Disc Break होती है उसकी पार्ट्स आपको ईजिली अवेलेबल नहीं होगी। अगर आप उसे बाहर से मंगवाते हैं तो आपको कॉस्ट कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा हाई मिलता है, तो सब लोग उसे अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, परचेज नहीं कर पाते हैं। तो यही दो बड़ा रीज़न होता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको एक 180 mm की रियर वाली Mechanical Disc Break की अनबॉक्सिंग कर कर दिखाएंगे। फ्रंट वाली तो हमने आपको दिखा दी थी, फ्रंट वाली में भी आपको कुछ कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जो कि रियर वाले से बिल्कुल अलग होती है, और रियर में भी कंपोनेंट कुछ कुछ आपको अलग से एडेप्टर परचेज करना पड़ता है जो कि आपको ईजिली हर जगह अवेलेबल नहीं होती है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कौन से मिनिमम कंपोनेंट्स है जो कि आपको 160 से 180 में कन्वर्ट करने में, या फिर डायरेक्ट ही आपको अपने साइकिल में 180 mm की Mechanical Disc Break लगाना है तो कौन-कौन से कंपोनेंट्स आपको लेने पड़ते हैं। तो मेरा नाम है अमन और स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे चैनल Do-InMinutes में। तो मैं इसी प्रकार की साइकिल से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पर लाता रहता हूं, तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं आपको वन बाय वन करके सारे कंपोनेंट्स को दिखाने से। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर जो आपको रोटर दिख रहा है ये वॉट्रेक्स कंपनी की है, 180 mm की है, काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रोटर है। मैंने इसे खुद भी यूज़ किया है। इसकी जो परफॉर्मेंस है काफ़ी ज़्यादा आपको हाई मिलेगी अदर डिस्क रोटर की तुलना में अगर आप कंपैरिजन करेंगे तब। hydraulic में भी ये काम करती है, मैकेनिकल में भी काम करती है, काफ़ी बेहतरीन है। डिस्क रोटर को रखते हैं हम साइड में, इसकी डिज़ाइन भी आप देख सकते हैं। दूसरा जो एक कंपोनेंट हमारा आता है वो है हमारा हब। ये हब देख सकते हैं, थोड़ा सा आपको ये डिफरेंट लग रहा होगा नॉर्मल वाली से। एससी टाइप की जो हब आती है उसे हम डायरेक्ट माउंट वाली हब कहते हैं। इस वाले हब को डायरेक्ट माउंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो हमारा डिस्क रोटर होता है, अगर आप 160 वाले की बात कर रहे हैं तो 160 में जो रोटर आता है दो तरीके की आती है, 180 में भी एक्चुअली दो तरीके की आती आती है। एक होती है फ्लेंग वाली जिसमें थ्रेड कटी हुई होती है, वो नॉर्मल वाली हब में भी लग जाती है। नॉर्मल वाली हब का मतलब जिसमें दोनों साइड थ्रेड होती है जो Disc Break के लिए कैपेबल होती है। तो उसे क्या करना होता है, बस सिंपल सा रख कर स्क्रू करना होता है, कुछ इस तरीके से सेट हो जाती है। लेकिन डायरेक्ट माउंट वाले में क्या होता है, डायरेक्ट ये आपको लेना होता है, इसके ऊपर रख देना होता है और ये सेट हो जाती है। आप देख सकते हैं सारे होल इसके सामने में आ गए।
इस वाले में क्या आपको एडवांटेज मिलता है, बस आपको ये सिक्स जो स्क्रूज दी गई है इसे सिंपल सा लगाना होता है, डिस्क आपका रोटर इसमें माउंट हो जाता है, किसी भी तरीके की प्ले या थ्रेड खराब होने की प्रॉब्लम नहीं आती है। ये वाले में, वो वाले में आपका फ्लेंग बार बार ख़राब हो जाएगा, उतना ज़्यादा लोड नहीं लेता, ये डायरेक्टली आपके हब के साथ लग जाता है। हब की बात की जाए तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये हब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। यहाँ पर आपको सिक्स होल्स दी जाती है, दूसरे साइड में यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्री बिल को लगाने के लिए थ्रेड दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पेस काफ़ी ज़्यादा दी गई है ताकि आप इसमें गियर को इंस्टॉल कर सके, बिल्कुल पार्टिकुलर ये गियर के लिए। होल्स की बात की जाए तो 36 होल्स वाली ये हब है, 36 होल्स वाली रिम को ये ईजिली सपोर्ट करेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक केबल केसिंग मिलता है और इसके अंदर आपको एक brake की वायर मिलती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनबिल्ड पहले से होती है। सेकंड जो आपका थर्ड जो आपका पार्ट्स होता है वो आता है आपका Disc Break की मशीन, जो पूरी आपकी पावर डिपेंड करती है वो आपकी Disc Break की मशीन और आपके रोटर के ऊपर होती है। अगर आप रोटर लगा रहे हैं, पुराना मशीन लगा लीजिएगा तो कहीं ना कहीं आपके परफॉर्मेंस थोड़ा सा ड्रॉप हो जाएगा। तो यहाँ पर आप दिखा दिखाते हैं हम आपको इस टाइप की आपकी वन एट्टी एम एम की जो कैलिपर आती है वो इस टाइप की कैलिपर आती है, थोड़ी सी साइज़ में आपको बड़ी दिख रही होगी नॉर्मल से, उसकी फिनिशिंग भी आपको काफ़ी ज़्यादा सही है। अगर आप रेयर में लगाना चाहते हैं तो आपको इस टाइप की एक, या फिर फ्रंट में भी लगाना चाहते हैं तो आपको इस टाइप की एक 180 एम एम की एडेप्टर लेनी होती है। ये एडेप्टर 180 की भी है, 203 एम एम की भी ये रोटर को सपोर्ट करती है, काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ की आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये कुछ इस तरीके से लग जाती है। और ये वाली जो एडेप्टर है आपको जल्दी अवेलेबल नहीं होती है, मैंने पता करा था हर जगह ये अवेलेबल नहीं होती। ये 203 mm की भी रोटर को ईजिली ये सपोर्ट करती है। अगर आप ऐसी वाली जो हमारी Disc Break की कैलिपर है वो नहीं यूज़ करते हैं, दूसरा आपको इस टाइप का कैलिपर आता होगा, ये वाली भी आपकी 180 एम एम सपोर्ट करती है। अगर आप रेयर में लगाना चाहते हैं, ये वाली लगाना चाहते हैं तो आप इसे भी इंस्टॉल कर सकते हैं, कोई भी ज़्यादा दोनों में फ़र्क नहीं आता, मैंने यूज़ कर कर देख रखा है। रेयर फ्रंट में लगा रहे हैं तो आपको तो ये डायरेक्टली लग जाएगा 180, कोई भी बड़ी बात नहीं। अगर आप रेयर में लगाना चाहते हैं तो आपको कुछ इस टाइप की एक एडेप्टर लगानी होती है। देख सकते हैं एडेप्टर का साइज़ दोनों में कितना ज़्यादा डिफरेंट है। ये 203 mm तक की भी आपकी जो डिस्क रोटर होती है उसको ईजिली सपोर्ट कर लेता है। और इसकी पावर की बात की जाए तो 160 के बाद आप डायरेक्टली 180 यूज़ करेंगे तो आपको पावर में काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप देखने को मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। अगर आप इसमें 180 में अगर आप hydraulic Disc Break लगा लेते हैं, जो कि मैंने पिछली वीडियो में दिखाया था, वो वाली अगर आप hydraulic Disc Break या पर या फिर आपके पास कोई भी नॉर्मल hydraulic Disc Break है, अगर आप उसमें सिर्फ ये वाली और ये वाली दो चीज़ को चेंज करेंगे फिर भी आपका 180 में कन्वर्ट हो जाएगा। आपको ज़्यादा खर्चा भी नहीं करना पड़ेगा, बस आपको सिंपल सा एक एडेप्टर लेना पड़ेगा, एक रोटर लेना पड़ेगा और 180 में कन्वर्जन हो जाएगा। पावर आपको काफ़ी ज़्यादा मिलने वाला है ये वाले कंपोनेंट्स को लगाने के बाद। बात की जाए आप इसे परचेज कैसे कर सकते हैं, Doinminutes स्टोर से परचेज कर सकते हैं, लोकल मार्केट में भी ट्राई कर सकते हैं, ऑनलाइन भी आप देख सकते हैं, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन कहीं भी आप देख सकते हैं।
इसे आप ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको हमारे साइट से ऑर्डर करना है तो सिंपल सा गूगल में जाएंगे, doinminutes dot in लिखेंगे, वहां पर आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है Doinminutes के नाम पे, वहां से भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। नहीं तो आप सिंपल सा हमारे कस्टमर केयर जो कि व्हाट्सअप नंबर है हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है, डाउनलोड लिंक सब कुछ पूरा डिटेल मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से भी आप जाकर इसे ऑर्डर कर सकते हैं। कोई भी ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं आती। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी ज़रूर आप हमें कमेंट कर कर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं यार तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में।